Good morning students Spoken English में आज हम confusing words करेंगे Confusing words क्यों होते हैं जो जिनकी spelling का लग होती है Meaning का लग होता है लेकिन वो बोलने में एक जैसे होती है जैसे कि 8 At खाना 8 अतला 8 In मतला अंदर और IW In मतला सराई Right लिखना Right सही See समूदर See देखना Dear prayer Dear hearing Big वक्ता और Big कम जोड Whole सुराख या छेद Whole मतलब सारा Allowed जोड से Allowed मतलब permission देना New कोई भी चीज के बारे में जानना New मतलब नया Not Got यह वाला Not मतलब नहीं Some मतलब कुछ और यह Some मतलब question मैहत में जोडते हैं I मतलब मैं I means आँक यह बाई मतलब खरीदना यह बाई मतलब जो जाते समय अलविदा कहना Dear मतलब उनका Dear मतलब यहाँ One एक One जीतना Made बनाना Made नौकरानी जो होती है Tail कहानी और यह Tail पूज Cell बेजना और यह Cell मतलब कमरा या कोठडी जो होती है One एक One जीतना End मतलब और यह End मिन्स खतम Root जड यह Root मतलब जो रास्ता जैसे बस का Root होता है For मतलब के लिए यह For चार Steel चोरी करना और यह Steel मतलब जो Steel जो बरतन बनते हैं Sun सूरज Sun बेटा Meet मास Meet मिलना So इसलिए यह So मिन्स Beach Bona Word Meaning C से Start Cheer मतलब खुश करना या वहवाही Cheerful प्रसन Cheese पनीर Chef रसोया Chemistry रसायन विज्यान Chess शत्रंज का खेल Chew चबाना चिक किसी भी पक्षी का चोटा बच्चा Childish बच्चों जैसा Chili मिर्च Chime घंटियों का गुंजल चिंक दरार जिससे देखा जा सकता है या खन-कनाट जैसे सिक्कों की ओपियर चर्प चहचाहाट चिडियों की Choosing ऐसा व्यक्ति जिससे कुछ भी पसंद करने में बहुत वक्त लगता है Thank you